चलिए आज हम हैव और हैज़ का प्रयोग करेंगे। हैव और हैज़ का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर जो मैंने हैव और हैज़ लिया है वो एक Helping Verb है, जिसका मतलब होता है पास में होना, और इसका हम उपयोग सिर्फ सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के बीच में करेंगे, उस वक्त हमें उसका मीनिंग करना है पास में होना। हैव और हैज़ के बाद अगर मान लो we three आता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है, तो उसका मतलब पास में होना नहीं होता है। ये सिर्फ हमें ये जो वीडियो में बना रहा हूँ वो सेकंड थर्ड के बच्चों के लिए बना रहा हूँ, सेकंड थर्ड फोर्थ तक तक बराबर है कि जो मीनिंग उसका पास में होना है ये मीनिंग से करेंगे, वो वीडियो मेरी बन रही है। तो यहाँ पर मैं अभी आज सिखाने जा रहा हूँ फर्स्ट सेकंड थर्ड, कम से कम थर्ड स्टैंडर्ड के बच्चों को या फोर्थ तक हम लोग कह सकते हैं कि भाई ये इनको कंटेंट आता है कि भाई इसके साथ हम कौन सा Helping Verb यूज करेंगे। तो ये जैसे हमारे Helping Verb am is are present के है, वॉज वर्ब भी है हमारे पास्ट के हैं, इस तरह से ये भी एक प्रेजेंट के Helping Verb है। हैव का मतलब होता है पास में होना, हैज़ का मतलब होता है पास में होना। हैज़ हम किसके साथ यूज करते हैं? तो हैज़ हम थर्ड पर्सन सिंगुलर, हमारे थर्ड पर्सन सिंगुलर कौन है? ही she it. कौन है? ही she it के साथ हम यूज करते हैं। तो बाकी सबके साथ हम हैव यूज करते हैं। दूसरा हमारा थर्ड पर्सन कौन है? तो कि प्रॉपर नाउन, जो हमारे नाम है, पर्सन नेम होते हैं, जैसे सादिक, सलमा, सा, सा, साइमा, माय ब्रदर्स। देखो मैंने माय ब्रदर्स सिंगुलर में बोला हो तो हैज आएगा, लेकिन मैं माय ब्रदर्स बोलूं तो हैव आएगा, माय सिस्टर बोलूं तो हैज आएगा, माय सिस्टर्स बोलूंगा तो हैव आएगा। अच्छा, अब हमें यहाँ पर ब्लैंक भरना है। तो देखो आई के बाद क्या आया? ब्लैंक आई, तो आई के साथ कौन सा वर्ब यूज होता है? हैव। आई के साथ हम कौन सा वर्ब यूज करते हैं? Have. I have, we have, you have, he के साथ हैज, शी के साथ हैज, इट के साथ हैज, दे के साथ हैव। चलो नाम, नाउन आएगा तो हैज, और नाउन प्लूरल में होगा तो हैव। चलो यहाँ पे आई के साथ क्या आया? Have. I have a short pen, मेरे पास एक छोटी सी पेन है। You have a cute dog, तुम्हारे पास एक अच्छा सा कुत्ता है। तो यहाँ पे देखो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के बीच में हैव आया है। चलो यहाँ पे मैंने लिया है आई के साथ क्या आएगा? Have. I have an apple, he के साथ आएगा has, he has a pen, उसके पास पेन है। शी हैज अ वॉलेट, उसके पास एक वॉलेट है। तुम्हारे पास एक कार है, यू हैव अ कार। उसके पास एक मोबाइल फोन है, she has a mobile phone. उसके पास, उसको एक पूंछ है, यानी हम एनिमल्स के लिए यूज करते हैं ना, एनिमल्स को हम क्या कहते हैं? एनिमल्स के पास पूंछ होते हैं ऐसा नहीं कहते, उसको एक पूंछ है, उसको दांत है, उसके पाँव है। जब एनिमल्स के लिए बोलेंगे तो उसके दांत है, उसके पाँव है, राइट। तो हम हाथी के दांत है, राइट। तो an elephant has tusk, right. तो हम इस तरह से बोलेंगे। तो यहाँ पे इट हैज अ टेल मतलब उसको एक पूंछ है। माया हैज अ पर्स, माया के पास एक पर्स है। बॉयज हैव बुक्स, लड़कों के पास किताबें हैं। अच्छा, अब इसकी मुझे क्वेश्चन बनानी हो तो ये जो हमारा Helping Verb आगे लिख लेंगे तो वो क्वेश्चन बन जाएगी, जैसे कि मैंने यहाँ पे बनाया है, have I a short pen, अच्छा, उसका आंसर देना हो शॉर्ट में तो हम कहेंगे, देखो मुझे मैं एक क्वेश्चन बनाता हूँ, इसका एक क्वेश्चन बनाता हूँ, चलो हैज ही, मैंने हैज का एच कैपिटल कर दिया और ही का एच स्मॉल कर दिया। हैज ही अ पेन, क्या उसके पास पेन है? तो मैं इसका आंसर दूंगा, अगर अफर्मेटिव में देना है तो वाई कैपिटल कॉमा और इसके बाद जो प्रोनाउन है वो ही आएगा, yes he has, no he hasn't. Has not का शॉर्ट फॉर्म है, हैज नॉट का शॉर्ट फॉर्म है, हैज नॉट का शॉर्ट फॉर्म है हैजंट, राइट। हैव नॉट का शॉर्ट फॉर्म है हैवंट। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। अच्छा, मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन ये बनाता हूं, चलो, has Maya a purse, has Maya a purse, क्या माया के पास पर्स है? तो यहाँ माया यूज हुआ है, तो हम प्रोनाउन क्या लेंगे उसकी जगह पे? She, yes she has, no के बाद कॉमा, नो she हैजंट। उम्मीद करता हूं आपको ये कंटेंट समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you, thank you very much.